Very good evening friends. Six of January के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। के नाइन जर्नल एक पत्रिका है और it is related to the canine of the dog, और K nine journal is related to the police dog. और पुलिसिंग में जो पुलिस व्यवस्था है उसमें डॉग्स का इस्तेमाल किया जाता है, तो उनके ऊपर एक लेख लिखा गया है के नाइन जर्नल में। और इस पुस्तक का विमोचन it was launched by union home minister Shri Amit Shah ji, जो गांधीनगर के लोकसभा चुनाव जीते हैं। तो न्यू दिल्ली में इस पुस्तक का लॉन्च किया गया है के नाइन जर्नल। तो it is related to your it is related to dogs, है ना, पुलिसिंग व्यवस्था से। और यूनियन होम मिनिस्टर ये लोकसभा है, ठीक है, गांधीनगर से 2019 में लोकसभा चुनाव जीते हैं और 2014 से 2019 तक ये राज्यसभा के मेंबर रहे, ठीक है। नेक्स्ट जो आपकी न्यूज है डिपोर बिल। डिपोर बिल जो है एक रामसर साइट है आसाम की। तो दीपोर बिल जो है रामसर साइट है आसाम की। Ramsar is a place in the Iran. और दीपोर बिल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है शांतिपुर गुवाहाटी में। और इसमें क्या है कि दीपोर बिल जो है इंडेंजर्ड स्पेसीज है, स्पेसीज है, तो इसकी फिशिंग को बैंड किया गया है, banned community fishing of Deepor Beel. तो ईरान में एक रामसर प्लेस है जहाँ पे रामसर साइट है, रामसर कन्वेंशन को फॉलो करते हुए इसको रामसर साइट बनाया गया है। सोकार लेक जो है फोर्टी सेकेंड रामसर साइट है लद्दाख में। तो पूछा जाता है कि बयालीसवां रामसर साइट भारत का, तो सोकार लेक लद्दाख में, forty second Ramsar site. Lonar lake Maharashtra में है, कित्थम लेक यूपी में है, एंड लाल सोका सुर सरोवर, सुर सरोवर है। तो ये आपका रामसर साइट है भारत के प्रमुख। लाल पहाड़ी जो है ना पहली हिल टॉप पहाड़ी है, मतलब कि on the top of the hill Buddhist monarchy बनाई गई है, मोनेस्ट्री बनाई गई है गैंगेटिक वैली में, है ना, बिहार के लखीसराय में ये पाया गया है। तो लाल पहाड़ी कहाँ है? ल से लाल, ल से लखीसराय। तो यहाँ पे गंगा नदी की घाटी में पहला हिल टॉप बुद्धिस्ट मोनास्ट्री बनाया गया है। विश्व भारती यूनिवर्सिटी और बिहार हेरिटेज डेवलपमेंट सोसाइटी का एक ज्वाइंट कोलैबोरेशन हुआ है। बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज है। देखिए, विश्व भारती विश्वविद्यालय जो है 1921 में रविंद्रनाथ टैगोर ने इसकी इस्टेब्लिशमेंट की थी और इस यूनिवर्सिटी को पीएम मोदी ने एड्रेस किया on the hundred hundred anniversary of Visva Bharati university celebration event पे इस, इस यूनिवर्सिटी को संबोधित किया। तो ये खबरों में रहा कि Rabindra Bharati university and Bihar heritage development society they have made a joint collaboration on the birth anniversary of Visva Bharati university. 1921 में इसकी स्थापना हुई रविंद्रनाथ टैगोर, और 1913 में इनको गीतांजलि पुस्तक के ऊपर नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। Sagarmala development company under the ministry of port shipping and waterways. तो सागरमाला डेवलपमेंट कंपनी पोत परिवहन मंत्रालय के अंतर्गत आता है। और देखिए सागरमाला और भारतमाला, तो बीपीएससी की परीक्षा में इस बार भारतमाला से भी एक प्रश्न आया था कि भारतमाला प्रोजेक्ट जो है वो किससे संबंधित है, तो इंटरनेट और रोड, इन दोनों में बहुत कंफ्यूजन तो नहीं। भारतमाला प्रोजेक्ट जो है ये रोड इंफ्रास्ट्रक्चर से, Bharatmala project is related to the road infrastructure, राष्ट्रीय राजमार्ग मतलब national highway authority of India के लिए है ये रोड माला, सॉरी भारतमाला प्रोजेक्ट, ठीक है। और ऑप्टिकल फाइबर के लिए भारत ऑप्टिकल फाइबर वो अलग है। Sagarmala is related to the ministry of port shipping and waterways. तो यही सब बातें मुख्य मुख्य करंट अफेयर्स से पूछी जाती हैं परीक्षाओं में, छोटी छोटी बातों का ख्याल रखना पड़ता है। सागरमाला कंपनी जो है ये सी प्लेन सर्विसेज गुजरात है ना, तो गुजरात में सी प्लेन सर्विसेज स्टार्ट होंगी, समुद्र के सतह के ऊपर से जहाजें उड़ान भरेंगी, तो सागरमाला कंपनी ये है। अभी यूएसए खबरों में है, यूएसए ने पास किया है मलाला यूसुफजई स्कॉलरशिप बिल, किस लिए? This bill is mandatory for the, देखिए United State Agency for International Development है ना, यूएसएडी, ये मैंडेटरी है for USAID United Nation Agency for International Development to award 50% scholarship to the Pak women. Pakistan की महिलाओं को 50% छात्रवृत्ति प्रदान कर दी जाए under higher education scholarship programme from 2020 to 2022, 2020 से 2022 तक हायर एजुकेशन स्कॉलरशिप प्रोग्राम के तहत 50% पाकिस्तानी महिलाओं को छात्रवृत्ति प्रदान की जाए। मलाला यूसुफजई खबरों में रही, ये नोबेल प्राइज विनर हैं, है ना। यूएसए ने, यूएसए अभी खबरों में रहा, it impose sanction on Turkey For buying S four hundred missile from Russia. Russia से चार S four hundred missile purchase करने के लिए इस पर सैंक्शन इम्पोज कर दिया गया है। और चेन्नई जो है हमारे देश में हाईएस्ट सीसीटीवी फुटेज कवरेज करने वाला प्लेस बन गया है according to the South Asia Journal. South Asia पत्रिका के द्वारा चेन्नई जो है हाईएस्ट सीसीटीवी कवरेज करने वाला स्थान बन गया है। तो सीसीटीवी पर स्क्वायर किलोमीटर में अगर आप देखा जाए ये ब्यौरा, तो चेन्नई इसमें टॉप में है। छः सौ सत्तावन प्रति वर्ग किलोमीटर में सीसीटीवी कैमरे लगे हैं और सीसीटीवी प्रति थाउजेंड पीपल में 25.5। उसी तरह से हैदराबाद में 480 सीसीटीवी कैमरे पर स्क्वायर किलोमीटर और three thirty point zero zero पर थाउजेंड पीपल। तो दोनों अलग अलग चीज़ें हैं। यहाँ पे पर थाउजेंड अगर पूछा जाए तो हैदराबाद हो जाएगा। और चाइना इंडिया, चाइना और इंडिया में highest CCTV installation in urban area in the world, पूरे विश्व में चाइना और इंडिया में है। सीसीटीवी का फुल फॉर्म क्या होता है पूछा जा सकता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी से कि सीसीटीवी का मतलब होता है close circuit television. Jack Ma is the prominent business personality in India, ठीक है ना। आ, ये जैकमा जो है वो अली बाबा के को फाउंडर हैं और ये चा, चाइना होगा ना, प्रोमिनेंट बिजनेस पर्सनालिटी चाइना होगा। Cap imposed on trans fatty acid in oils and fats for the year 2021 तीन percent by Food Safety and Standard Authority of India. तो ये एक नियामक है खाद्य पदार्थों के लिए सेफ्टी और उसके स्टैंडर्ड अथॉरिटी के द्वारा। तो मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ और फैमिली वेलफेयर के अंतर्गत एफ एस एस आई आता है। 2021 तक खाद्य पदार्थों में फैट, ट्रांस फैट और ऑयल्स जो है तीन प्रतिशत तक होंगे और 2022 तक दो प्रतिशत करने का ऐलान किया गया है। तो trans fat is responsible for the heart attack. तो जितना कम होगा ट्रांस फैट उतना ही स्वास्थ्य वर्धक होगा। तो W H O World Health Organization, इसका हेडक्वार्टर जिनेवा। तो डब्ल्यू एच ओ ने एक कैंपेन चलाया है to eliminate the trans fat by 2023। 2023 तक ट्रांस फैट को एकदम ख़त्म ही कर देना है। और हेडक्वार्टर एफ एस एस आई का न्यू दिल्ली में है और रीता तेवतिया जो है इसके चेयरपर्सन है। Prayas new initiative adopted by Indian Oil Corporation. Prayas एक नया इनिशिएटिव किस महारत्न कंपनी का है भाई? तो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन का प्रयास।
क्या है इसमें प्रयास में क्या होगा कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन के एम्प्लॉय जो है दिल्ली केंद्र में रात में विजिट करेंगे night shelter to provide blanket and essential items. ठंड से ठिठुरते हुए गरीब बेबस बेचारे लोग जो रैन बसेरों में रह रहे हैं दिल्ली में रात्रि में, तो उनकी सुविधाओं के लिए उन, उनको ब्लैंकेट, कंबल और अन्य आवश्यक वस्तुओं को प्रदान करने के लिए भारतीय इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन की तरफ से उनके जो कर्मचारी है रात में भ्रमण पे जाएँगे और उनकी मूलभूत आवश्यकताओं की चीज़ें जैसे कंबल और इत्यादि चीज़ें उन्हें प्रदान करेंगे और उन, उन्हें ठिठुरती ठंड से बचाने का भरपूर प्रयास किया जा रहा है इस कंपनी के द्वारा। तो it is under the corporate social responsibility act, ठीक है ना। तो उत्तर भारत में ठिठुरती हुई ठंड है ना, winter is very harsh and we people from the north India, तो अब पता ही है। Government setup night shelter for those who don't have home, जिनके पास अपने खुद के घर नहीं है उनके लिए दिल्ली सरकार ने रैन बसेरों की व्यवस्था की है। Japanese researcher have propose to use wooden comb, है ना, तो जापानीज रिसर्चर ने वुडन कॉम्प को बनाया है टू एलिमिनेट स्पेस जंक। तो स्पेस जंक क्या होता है, देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, टेक्निकल टर्म है। जब भी कोई सैटेलाइट जो है लॉन्च किया जाता है तो जब एक बार ये फंक्शनल नहीं होता है तो ये स्पेस में जंक के रूप में रहता है। तो सुमी तोमो फॉरेस्ट्री है ना, सुमु, सुमी तोमो फॉरेस्ट्री वुडन कंपनी है एक, तो वुडन कंपनी <clears throat> क्या करेगी कि स्पेस जंक को एलिमिनेट करेगी। और क्योटो यूनिवर्सिटी में ऐसा आइडिया आया, जापान की यूनिवर्सिटी क्योटो यूनिवर्सिटी, और यहाँ पे क्योटो प्रोटोकॉल एनवायरनमेंट पे होता है, तो इसलिए Kyoto protocol is related to the environment and climate change. Next जो हमारा अगला क्वेश्चन है कि country Iran has announced to enrich itself uranium 20%, 20% अपने आप को यूरेनियम में इनरिच करेगा। देखिए joint comprehensive plan of action Iran nuclear deal पे to prevent Iran from making nuclear weapon. तो ऐसा अमेरिका ने बोला कि Iran will not make its own nuclear weapon. क्यों? कि इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी क्या करती है कि ये जो ईरान के साइट्स हैं उसको मॉनिटर करती है whether Iran is making nuclear weapon और नॉट, क्योंकि ईरान के पास न्यूक्लियर वेपन अगर ईरान बना रही है तो इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी उस पर रोक लगा सकती है। तो in order to make nuclear weapon Iran need to enrich uranium, uranium में अपने आप को, अ, इनरिच करना पड़ेगा। तो यूएसए जो है exit from the Iran nuclear deal, क्यों? और उसके ऊपर सैंक्शन इम्पोज कर दिया।
ईरान के ऊपर एक सैंक्शन लगा दिया और ईरान जो है, ईरान न्यूक्लियर यूएसए ने ईरान पे एक सैंक्शन इम्पोज किया और ईरान न्यूक्लियर डील से बाहर हो गया। तो इसलिए ईरान जो है वो चाहता है कि उसको अगर न्यूक्लियर में पावरफुल बनना है तो अपने आप को यूरेनियम रिच बनाना होगा, क्योंकि अमेरिका ने तो वैसे ही उसका साथ छोड़ दिया, न्यूक्लियर डील ख़त्म समाप्त कर दिया। तो अपने आप को पावरफुल बनाने के लिए ट्वेंटी परसेंट इनरिचमेंट करना चाहता है ईरान। और यहाँ पे एक साइट है, nuclear site in the Iran, that is Fordow site. Fordow site अभी ब्रिटेन खबरों में है। Britain has recently ended taxation on which product, तो it is sanitary product. तो ब्रिटेन जो है सैनिटरी महिलाओं के लिए टैम्पोन टैक्स होता है, ये एक तरह से टैम्पोन टैक्स है। तो सैनिटरी प्रोडक्ट पे जो टैक्स दिया जाता है उसको टैम्पोन टैक्स किया कहा जाता है। तो उसको ख़त्म कर दिया है ब्रिटेन ने। Britain officially left European Union, आधिकारिक तौर पर यूरोपियन यूनियन से ये बाहर हो गया है ब्रिटेन। और स्कॉटलैंड खबरों में है, Scotland is the first country in the world to provide free sanitary product in the world for the hygiene of women. महिलाओं के स्वास्थ्य को ध्यान में रखते हुए स्कॉटलैंड ने सैनिटरी प्रोडक्ट्स को फ्री कर दिया। नाउ कुछ important eminent personality, Nancy Pelosi है ना, री इलेक्टेड यूएस हाउस कीपर। ये Nancy Pelosi is re elected as the US house keeper, Nancy Pelosi. All India chess federation के चेयरमैन कौन बनाए गए हैं? संजय कपूर। आपने संजय का नाम सुना होगा महाभारत में, तो उनके पास दिव्य दृष्टि थी। तो चेस जो है एक ऐसा खेल है जिसके पास दिव्य दृष्टि अगर होगा तो वही चेस जीत सकता है। तो इस तरीके से कोरिलेट करेंगे कि संजय जिसके पास दिव्य दृष्टि है वो चेस में मास्टरमाइंड हो सकता है। तो चेस का सर्वे सर्वा चेयरमैन संजय कपूर है। All India gem and jewellery domestic council Ashish Pethe और संयम मेहरा है ना। तो gem and jewellery domestic council G J C, gem and jewellery domestic council के चेयरमैन है आशीष पेठे चेयरमैन है, और वाइस चेयरमैन है संजय मेहरा। नाउ एक्सा एजेंडा क्या है आत्मनिर्भर भारत का? Technology information forecasting assessment council ये प्रिपेयर करती है एक्शन एजेंडा फॉर आत्मनिर्भर भारत। और technology information forecasting assessment council के अध्यक्ष कौन है अभी? डॉक्टर हर्षवर्धन। तो आत्मनिर्भर भारत के लिए एक्शन एजेंडा तैयार कौन करेगा? Technology information forecasting assessment council, एक काउंसिल है और इस काउंसिल के अध्यक्ष हैं डॉक्टर हर्षवर्धन।
ये किस लिए भाई? तो आत्मनिर्भर भारत के लिए, निर्भर भारत मतलब भारत को आत्मनिर्भर बनाने के लिए, मतलब कि इकॉनमी को रिवाइव करने के लिए, तंदुरुस्त करने के लिए, भारत की अर्थव्यवस्था को सुदृढ़ करने के लिए। अच्छा, एक कमेटी बनाई गई है, सात सदस्यों वाली एक कमेटी है। यूजीसी के चेयरपर्सन रह चुके आरपी तिवारी, वो, वो इस कमेटी, मतलब यूजीसी कमेटी, यूजीसी के चेयरमैन रह चुके RP Tiwari committee headed by RP Tiwari, वो ये चीज़ का मुआयना करेंगे कि कॉमन एंट्रेंस टेस्ट जो है अंडर ग्रेजुएट लेवल पे होने वाली है, उसका आकलन करेंगे। तो who will head this committee? RP Tiwari, and this committee will be of seven member, सात सदस्यों वाली एक कमेटी होगी और RP Tiwari former chairperson of UGC. Hubli railway station Karnataka का अभी खबरों में है, ये वर्ल्ड का लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म बनाने जा रहा है। इससे पहले गोरखपुर रेलवे स्टेशन, उससे पहले खड़गपुर रेलवे स्टेशन, फिर गोरखपुर, फिर खड़गपुर, अभी हुबली रेलवे स्टेशन। तो सबसे पुराना नया, सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म भारत में खड़गपुर था, फिर गोरखपुर हुआ, फिर खड़गपुर हो गया। अब उसके बाद जो है हुबली रेलवे स्टेशन विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म वाला स्टेशन हो जाएगा कर्नाटक में। हुबली रेलवे स्टेशन जो है वो हुबली एक जोन भी है। पंकज मित्तल जो है जम्मू एंड कश्मीर लद्दाख कोर्ट के चीफ जस्टिस बनाए गए हैं, chief justice of Jammu and Kashmir high court. तो पंकज मित्तल, कीचड़ में कमल खिलता है और सोच लीजिए कि कीचड़ में, जम्मू कश्मीर में डल और उलर लेक है, वहाँ कीचड़ ही कीचड़ है, वहाँ कमल के फूल खिलते हैं, तो वहीं पे पंकज मित्तल जी खिल गए हैं और चीफ जस्टिस हैं Jammu and Kashmir high court के। तो इस तरीके से सत्यमेव जयते। केरला गवर्नमेंट ने एक कैंपेन चलाया है फेक न्यूज़ से बचने के लिए, टू इनकाउंटर फेक न्यूज, गलत खबरों का, झूठे अफवाहों का खात्मा करने के लिए सत्यमेव जयते, सदैव सत्य की जीत होती है। डिजिटल मीडिया लिटरेसी प्रोग्राम, ये मुंडको उपनिषद से लिया गया है। उपनिषद। Central Vista project, it is related to the construction of new parliament building, central secretariat and Rajpath. Supreme court ने अभी इसको अपहोल्ड कर दिया था, बिल्ट ऑन फिफ्थ जनवरी। अच्छा सॉरी, सुप्रीम कोर्ट ने इसको रोक दिया था, लेकिन पाँच जनवरी को सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला आया कि Supreme Court give green signal. अच्छा, टू इज टू वन के रेशियो में जजेज की बेंचेज आई, दो जजेज जो है उसके फेवर में थे और एक अगेंस्ट थे।
Lithium reserve used in rechargeable battery और India is dependent on China for this lithium reserve. तो लिथियम जो होती है वो रिचार्जेबल बैटरी के लिए होती है और लिथियम रिजर्व के लिए भारत चाइना पर निर्भर है। To reduce dependency India has signed an agreement with Argentina. अब चाइना से हमारी दोस्ती तो कमज़ोर हो रही है ना, तो इसके लिए कोई दूसरा विकल्प सोचना होगा। तो भारत ने ऐसा विकल्प चाइना को देखा और चाइना के साथ एक एग्रीमेंट बना लिया। Third largest reserve hub lithium, विश्व में थर्ड लार्जेस्ट कौन है? अर्जेंटीना, लिथियम का अर्जेंटीना। बोलिविया और Chile, India parted for lithium, और बोलिविया और चिले से भी भारत ने अपना एक एग्रीमेंट साइन किया है फॉर the lithium, ताकि आराम से भारत को लिथियम मिलता रहे और इसके लिए भारत को चाइना के आगे हाथ न फैलाना पड़े। इंडियन पैंगोलिन ये कहाँ पाया जाता है? उड़ीसा के, उड़ीसा के वनों में, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में। तो इसकी पोचिंग पे अभी मतलब शिकार पे बंद, बंदी लगा दी गई है। Odisha government has started the campaign for better implementation of laws to prevent poaching of Indian pangolin. ये एक एनिमल है, इंडेंजर्ड है, इसकी हालत बहुत ख़राब है और इसकी मतलब इसकी हालत ख़राब कहने का मतलब है कि इसकी जाति जो है लुप्त होती जा रही है। तो इसका इलीगल हंटिंग बंद होना चाहिए, कैप्चरिंग बंद होना चाहिए। नेक्स्ट जो न्यूज है, कोलोनल नरेंद्र, उनको बुल कुमार की संज्ञा दी गई है और वो पर्वतारोही हैं, माउंटेनियर है। Operation Meghdoot is the key. Mount Nanda Devi जो आपका उत्तराखंड में है, तो फर्स्ट इंडियन टू क्लाइंब, तो कोलोनल नरेंद्र जो है वो नंदा देवी पर्वत पर चढ़े हैं। और कैप्चर्ड सियाचिन ग्लेशियर भारत का सबसे हाईएस्ट ग्लेशियर है, हाईएस्ट बैटल ग्राउंड है वर्ल्ड का। तो वहाँ पे सियाचिन ग्लेशियर पर विश्व हमारी पताका को फहराया है। वर्ल्ड हाईएस्ट बैटल ग्राउंड अभी सियाचिन ग्लेशियर है। अच्छा, माठी केट्टन सोला नेशनल पार्क केरल का नेशनल पार्क है, तो ये खबरों में है। Mathikettan Shola national park one kilometre boundary में, बाउंड्री के अंतर्गत इस पार्क में इको सेंसिटिव जोन बनाया गया है, जिसे ये है, तो इसके एक किलोमीटर के रेंज में ये इको सेंसिटिव है। A lot of activities restricted to conserve this area, और इस क्षेत्र को संरक्षित रखने के लिए बहुत सारी गतिविधियों पर नियंत्रण अंकुश लगा दिया गया है, रिस्ट्रिक्शन डाल दिया गया है, ताकि वहाँ के वन्य प्राणियों को सुरक्षित रखा जाए और ये इको सेंसिटिव जोन बन चुका है।
मूवी ओपनिंग अनदर राउंड है ना, मूवी, मूवी का नाम है ओपनिंग मूवी, है ना, ये opening movie another round for the fifty first international film festival of India, ये गोवा में होगा। And, uh, Pablo Cesar head of the jury of the international film festival Argentina से आएँगे। नेक्स्ट जो है traditional tribal product of north east, traditional tribal product, तो जो भी <coughs> ट्रेडिशन में है ट्राइबल प्रोडक्ट नॉर्थ ईस्ट के, तो ये ट्राइफेड डोनर और इंडिया पोस्ट की मदद से, ट्राइफेड का मतलब है tribal cooperative development federation of India, और डोनर का मतलब हो गया development of north east region, और ये तो सबको पता ही है इंडिया पोस्ट, भारत का डाक विभाग। तो इन तीनों ने ट्राइफेड, डोनर और इंडिया पोस्ट ने मिलकर के एक कोलाबोरेट किया है, एक agreement for the development of tribal product of north east region, ठीक है ना। And it comes under the MOTA, MOTA means ministry of tribal affair, tribal affair. Disease X, unexpected unknown virus. E office, e office क्या है? Indian air force e governance portal है। तमिल एकेडमी कहाँ स्टैब्लिश किया गया है? तो तमिल एकेडमी दिल्ली में है, दिल्ली सरकार द्वारा स्थापित किया गया है। Which armed forces created a first of its kind human right cell? तो ये भारतीय सेना द्वारा। To provide more transparency and probity in its functioning, तो first human right cell Indian army ने बनाया है जम्मू एंड कश्मीर और नॉर्थ ईस्ट में। संबलपुर, जहां पीएम नरेंद्र मोदी ने फाउंडेशन स्टेट स्टोन स्टैब्लिश किया आईआईएम का, तो वो कहाँ है भाई? तो ये तो संबलपुर डिस्ट्रिक्ट उड़ीसा में है। Sambalpur is in Odisha. Asian water bird census 2021 के लिए, जो कि आंध्र प्रदेश में होगा, जनवरी 5 और 6 को हुआ है अभी, तो राजा महेंद्र वर्मन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, ये एशियन वाटर बर्ड सेंचुरी, ये वाटर बर्ड सेंसस 2021 हुआ, तो ये किस राज्य में हुआ? तो आंध्र प्रदेश में, Raja Mahendra Varman wildlife. Asian Development Bank to provide 100 million US dollar to impose power distribution in Bengaluru, to improve power distribution. तो बेंगलोर में पावर डिस्ट्रीब्यूशन को इम्प्रूव करने के लिए एडीबी ने 100 मिलियन यूएस डॉलर की लोन मुहैया कराई है, आर्थिक सहायता प्रदान किया है। पोंग डैम सेंचुरी, ये महाराणा प्रताप सागर डैम से संबंधित है, तो ये राजस्थान में है। पोंग डैम सेंचुरी तो ये राजस्थान में है। और ये देखिए Public sector bank Kotak Mahindra नहीं होगा, बैंक ऑफ बड़ौदा होगा। उसके बाद first Bank of Baroda then Kotak Mahindra, तो Bank of Baroda started banking through WhatsApp. अभी तो सुनने में आ रहा है व्हाट्सएप भी बंद होगा, बट अभी व्हाट्सएप ने भी अपनी सफाई दे दी है कि प्राइवेसी को मेंटेन किया जाएगा लोगों के। ये एंड टू एंड इंक्रिप्शन है, किसी के भी व्हाट्सएप मैसेजेस और उसकी प्राइवेसी को भंग नहीं किया जाएगा। Freedom of speech and expression nineteen one A का पालन किया जाएगा। अभी देखिए खबरों में है Covaxin emergency use in India. हाँ, it is developed by Bharat Biotech and Indian Council of Medical Research. Covaxin Bharat Biotech और आईसीएमआर द्वारा, और कोविशील्ड जो है ये Serum Institute of India, it is a Pune based company and Oxford Health, Oxford Health. CDSCO है ना, सेंट्रल ड्रग कंट्रोलर। तो देखिए research body organise the national meteorological conclave. देखिए एक कॉन्क्लेव 2021 के लिए, तो उस रिसर्च बॉडी का तो नाम आपको पता ही है कि Council of Scientific and Industrial Research and National Physical Laboratory दोनों ने मिल करके एक नेशनल मेट्रोलॉजिकल कॉन्क्लेव ऑर्गेनाइज किया है। Defence force signed a deal with Goa Shipyard Limited to acquire 12 high petrol high performance patrol boats. तो अभी कुछ ही दिन पहले हम लोग पढ़े थे पिछले वीडियो में कि इंडियन आर्मी और गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने मिल करके लद्दाख में लद्दाख में लद्दाख में एक वैली है, वहाँ पे पेट्रोल बोट्स पेट्रोलिंग करने के लिए 12 बोट्स का निर्माण किया है। तो ये किसने किया है? इंडियन आर्मी और गोवा शिपयार्ड लिमिटेड ने। तो आज कुछ खास इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स को हमने डिस्कस किया। आशा करते हैं कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगे तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच साझा करें और हमारे इस चैनल को लगातार हमारे कंटेंट को पाते रहने के लिए सब्सक्राइब करें। Thank you for watching. Very good evening friends, Success Edu पर मैं आपका स्वागत करता हूं। आशा करता हूं कि आप बहुत अच्छे होंगे। तो सेवेंथ ऑफ जनवरी का करंट अफेयर मैं डिस्कस कर रहा हूं, चलो शुरू करते हैं। तो पहली जो खबर है फ्राइट बिजनेस डेवलपमेंट पोर्टल से, कि फ्राइट बिजनेस डेवलपमेंट पोर्टल जो है ये खबरों में रहा और इसको किसने लॉन्च किया। तो फ्राइट जो है ना, ये फ्राइट डेडिकेटेड कॉरिडोर जो है ये रेल मंत्रालय द्वारा एक शुरू किया गया पहल है और अभी भारत में वर्तमान रेलवे मिनिस्टर पीयूष गोयल हैं। इसका ऑब्जेक्टिव क्या है?
लॉजिस्टिक प्रोवाइडर जो कंपनियाँ हैं उनका कॉस्ट रिड्यूस करना है, to reduce the cost, cost of transportation by logistic provider company. तो इसके लिए भारत सरकार ने डेडिकेटेड फ्लाइट कॉरिडोर बनाया है। तो दो डेडिकेटेड फ्लाइट कॉरिडोर हैं हमारे यहाँ, एक तो ईस्टर्न डेडिकेटेड फ्लाइट कॉरिडोर और दूसरा western dedicated flight corridor. Next जो है हमारा उद्योग मंथन, एक वेबिनार सीरीज लॉन्च किया गया है कॉमर्स मिनिस्ट्री द्वारा with NPC and QPC, Q, QCI. देखिए एनपीसी और क्यूसीआई दो, अ, आपके विंग है, दो डिपार्टमेंट है, मतलब national productivity council and quality council of India और साथ में कॉमर्स मिनिस्ट्री। तो थ्री की कंपोनेंट है ये मैराथन ऑफ फोकस्ड वेबिनार और on promoting quality and productivity in Indian industries. तो भारतीय उद्योग को क्वालिटी और प्रोडक्टिविटी दोनों में प्रमोट करने के लिए एनपीसी नेशनल प्रोडक्टिविटी काउंसिल और क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया ने कॉमर्स मिनिस्ट्री के साथ मिलकर के ये वेबिनार पोर्टल लॉन्च किया है। ओमकारेश्वर डैम ये किस राज्य में है? ओमकारेश्वर डैम मध्य प्रदेश में है, नर्मदा नदी पर इसको बनाया गया है। ये वर्ल्ड का largest floating solar energy project होगा जो कि कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है इसके ऊपर। इसके कंस्ट्रक्ट करने वाले पार्टनर हैं World Bank, Power Grid Corporation of India Limited and International Finance Corporation IFC. इंटरनेश-, international organisation है वर्ल्ड बैंक और आईएफसी, और भारत का Power Grid Corporation of India Limited, it's a Maharatna company of power sector. Omkareshwar dam. Next है भारतीय निर्देशक द्रव्य is a certificate reference material and that is developed by the CSIR and National Physical Laboratory of India. तो Council of Scientific and Industrial Research और नेशनल फिजिकल लेबोरेटरी ने मिलकर के सर्टिफिकेट रेफरेंस मटेरियल तैयार किया है एंड that is भारतीय निर्देशक द्रव्य। कोट्टायम जहाँ H five N eight avian influenza virus पाया गया है वो किस राज्य में है? It is in Kerala. सत्रह सौ बत्तख के मारे जाने की पुष्टि हुई है तो कोट्टायम में H five N eight avian influenza virus confirm पाया गया है।
Due to sudden surge in the price of local rice, तो वियतनाम ने भारत से चावल इंपोर्ट करने का निर्णय लिया है 10 वर्षों के बाद, after a decade, because of increase in the price of rice. चावल के दामों में वृद्धि होने के बाद वियतनाम ने भारत से इंपोर्ट करने का निर्णय किया है 10 वर्षों के बाद। और दिसंबर 2020 में चाइना ने भी भारत से चावल इंपोर्ट करने का फैसला किया है आफ्टर 3 डिकेड्स, 30 वर्षों के अंतराल में पहली बार। इंडिया लार्जेस्ट एक्सपोर्टर है चावल का विश्व में और चाइना लार्जेस्ट इंपोर्टर है चावल का। National Human Right Commission recommended action against incorrect data reporting related to manual scavengers. देखिए कुछ राज्य जो हैं बताते हैं कि हमारे यहाँ जीरो मैनुअल स्केवेंजर है, ये बिल्कुल ही गलत बात है, that is not realistic. तो proper data was not reported in this reports, तो इसके लिए नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन ने डेटा रिपोर्टिंग के खिलाफ, मैनुअल स्केवेंजर के अगेंस्ट जो डेटा रिपोर्टिंग कर रहे हैं उनके खिलाफ एक एक्शन रिकमेंड किया है। तो ये आपका जीरो मैनुअल स्केवेंजर्स के तहत। नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन एक स्टेचुटरी बॉडी है और ये <clears throat> prevention of human right act के तहत 1993 के तहत इसकी स्थापना की गई है और हर साल 10 दिसंबर को नेशनल ह्यूमन राइट डे मनाया जाता है। 1993 act prevention of human rights के तहत नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन की स्थापना की गई है। एंड स्टेचुटरी बॉडी है, स्टेचुटरी बॉडी वो होते हैं that is established by an act, that is established by a law. और prevention of human right act एक लॉ है, इसके तहत इसको इस्टेब्लिश किया गया है। India's fortieth scientific scientific expedition to Antarctica is been fueled by Indian Oil Corporation. National Centre for Polar and Oceanic Research, इसका हेडक्वार्टर है गोवा में। एंड यहाँ पे गोवा में एक एमपीटी पोर्ट है, तो जहाँ पे फोर्टियथ साइंस साइंटिफिक एक्सपेडिशन किया गया और ये एक डिजिटल ओशन डेटा एक लॉन्च किया गया मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस के अंतर्गत। And ministry of earth sciences अभी कौन है? Doctor Harshvardhan. Doctor Harshvardhan. Google employees ने एक वर्कर्स यूनियन बनाया है इन द यूनाइटेड स्टेट्स और गूगल के पेरेंट कंपनी का नाम है अल्फ़ाबेट। गूगल का हेडक्वार्टर है Silicon Valley in California USA. Google headquarter, अच्छा गूगल का तो headquarter Silicon Valley USA California. और गूगल ने एक impose, USA is also in news because it impose sanction on Turkey for the purchase of S four hundred missile from the Russia. और USA also declared India as the currency manipulator. USA ने भारत को करेंसी मैनिपुलेटर का दर्जा दिया है। First Khelo India Sports school of the North East region is situated in which place? It is situated in the Shillong of Meghalaya. Assam Rifle Public School ARPS. This is Assam Rifle Public School, and this event was inaugurated by the Sports Minister of India Kiren Rijiju. Inaugurated this event in the Shillong. 9 sports schools are there in the India. To promote schooling and sports together, this event was organized, right ना? तो ये इवेंट, अ, स्कूल, स्कूलिंग के साथ साथ स्पोर्ट्स को भी बढ़ावा देने के लिए किरण रिजिजू खेल मंत्री ने स्कूली स्तर पर ही खेल के महत्व को बढ़ाने के लिए ऐसा किया गया है। और लेफ्टिनेंट जनरल शांतनु दयाल, ये deputy chief of army staff है। And chief of army staff अभी कौन है? अभी तो डेप्यूटी हैं lieutenant general Shantanu Dayal, but chief कौन है? CDS, CDS is Bipin Rawat, ex army chief. नहीं now Tata power, ये एक इम्पॉर्टेंट पावर मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है और SIDBI small industrial development bank of India, इसका मुख्यालय लखनऊ में है। सिडबी और टाटा पावर ने कोलैबोरेट किया है for financing medium micro small and medium enterprises को फाइनेंस करने के लिए। South Asia group for energy SAGE, Bharat सरकार ने ये लॉन्च, लॉन्च किया है। South Asia group of energy, group for energy, इसके हेड हैं राम विनय शाही जी, राम विनय शाही इसके हेड हैं। और research and information for development country, R I S, research and information for developing country के लिए, and it is under the ministry of earth sciences. ये जो सेज है ना, it comes under the ministry of earth sciences. कई बार चर्चा में रहा मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस, तो doctor Harshvardhan. Ministry of health and family welfare, doctor Harshvardhan is also in news because he has been nominated as the member of the Gavi, and, uh, doctor Harshvardhan is also elected as a member of executive board of W H O. और launch pad scheme, next MP government ने ये लॉन्च किया है to make youth self reliant. Launch pad scheme is the scheme of MP government to make youth self reliant. Toycathon 2021 है ना, Toycathon 2021 is the toy manufacturing hub. Bharat को खिलौने में आत्मनिर्भर बनाने के लिए इस योज-, इसका उद्घाटन किसने किया है? रमेश पोखरियाल निशंक एंड स्मृति ईरानी टुगेदर। तो इसका उद्घाटन किसने किया है?
Education minister Ramesh Pokhriyal Nishank and cotton and textile minister Smriti Zubin Irani. Six of January को जर्नलिस्ट डे मनाया जाता है on the birth anniversary of Bala Shastri Jambhekar. Bala Shastri Jambhekar के जन्म समारोह के उपलक्ष्य में, उनके जन्म स्मरण के उपलक्ष्य में 6 जनवरी को। क्यों? क्योंकि उन्होंने मराठी में दर्पण पहला न्यूज़पेपर लॉन्च किया था 1832 में, और उनको मराठी पत्रकारिता का फादर कहा जाता है, father of Marathi journalism. Marathi journalism का फादर कौन है? तो बाला शास्त्री जाम्बेकर। और ये 1832 में पहला first newspaper Darpan Marathi newspaper उन्होंने लॉन्च किया था। Climate of India during 2020 climate research and services IMD institute द्वारा, और 2020 का एट वार्मेस्ट है ना साल, 2020 जो है आठवां वार्मेस्ट साल रहा दो उन्नीस सौ एक के बाद, तो ये इंपॉर्टेंट है। Doctor Mrutyunjay Mohapatra Indian meteorology department meteorological department के हेड हैं और it comes under the ministry of earth sciences. Hyderabad Dubai signed an agreement for the vaccine to make a vaccine corridor. Vaccine corridor बनाने के लिए हैदराबाद और दुबई ने एक एग्रीमेंट साइन किया है to build the transportation facility easier. अच्छा, सेंट्रल विस्टा प्रोजेक्ट जो है वो किससे रिलेटेड है? That is related to the construction of new parliament building, आपका Rajpath and central secretariat, central secretariat. और इसका टाटा ग्रुप कर रहा है, इसका sorry this, this is by Tata group, central vista product. अभी हाल ही में सेंट्रल विस्टा प्रोडक्ट प्रोजेक्ट पे सुप्रीम कोर्ट ने इसको अपहोल्ड कर दिया था, बट 5 जनवरी को सुप्रीम कोर्ट का वर्डिक्ट आया कि this can be carried on, carried on as per the United Nation Children's Emergency, United Nation International Children Emergency Fund, which country recorded the highest number of birth on the New Year's Day. 1 जनवरी को उनसठ हजार नौ सौ पंचानवे बच्चों ने भारत में दर-, जन्म लिया और भारत ने इसमें सबसे बड़ा रिकॉर्ड दर्ज किया। Which technology company has collaborated with the health ministry to develop a mobile application for the managing non communicable diseases? तो नॉन कम्युनिकेबल डिजीजेज को ट्रैक करने के लिए हेल्थ मिनिस्ट्री ने एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है और वो कंपनी है डेल टेक्नोलॉजी। थाई पूसम एक रिलीजियस फेस्टिवल है, ये सेलिब्रेट किया जाता है तमिलनाडु में, थाई पूसम।
Accuracy of national atomic time scale, इसका एक्यूरेसी क्या है? Ten to the power minus nine seconds per day. Kochi Mangaluru natural gas pipeline manufactured by which Maharatnas? तो it is manufactured by gas है ना, तो gas authority of India limited. प्रधानमंत्री Narendra Modi has inaugurated this one nation one grid project के अंतर्गत। तो वन नेशन वन ग्रिड, और इसका निर्माण किसने किया है? Kochi Mangaluru natural gas pipeline, that is by gas authority of India limited. Next, sorry, in which organisation India recently commenced it two year tenure as a non permanent member? तो आपको पता है कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में as a non permanent member India को अभी चुना गया है। और इसके साथ साथ इंडिया के साथ साथ India, Norway, Kenya, Ireland, Mexico, Estonia, Niger, और भी बहुत सारे राष्ट्र हैं। अच्छा, नेक्स्ट जो हमारा न्यूज है, हाँ, tribal federation, it comes under the ministry of tribal affairs. तो TRIFED it is under the Pradhan Mantri Van Dhan Yojana and it comes under the MOTA, ministry of tribal affairs. तो ट्राइफेड चर्चा में रहा। Owner of Chinese pharmaceutical giant Wantai, Wantai के जो ओनर हैं ये रिचेस्ट पर्सन एशिया के हैं, उनका क्या नाम है? तो शहंशाह। ये ध्यान रखेंगे कि रिचेस्ट पर्सन एशिया से अभी शहंशाह हैं, तो जोंग सैनसन और अनिल अंबानी, मुकेश अंबानी को पीछे छोड़ते हुए ये आगे निकल चुके हैं एशिया से सबसे धनी व्यक्तियों में। World Braille Day is celebrated on the fourth of January. What is Braille? Braille is a type of word which is उभरा हुआ एक अक्षर की लिपि है। तो वर्ल्ड ब्रेली डे क्यों मनाया जाता है? ताकि दो जो दृष्टिबाधित व्यक्ति हैं उनको अपने संचार का माध्यम है जिसे छू करके अपनी संवेदनाएँ, अपने बातों को प्रकट कर पाते हैं। तो Braille is a means of communication in the full realization of the human rights of blind and visually impaired people. तो आज की खबर बस इतनी ही इम्पोर्टेंट खबरों के साथ। ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों के बीच इसको शेयर करें। हमारे अपडेट्स को लगातार पाते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो सक्सेस एडू चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.